हलो दोस्तों इंडस्ट्रियल टेक गाइड में आप लोगों का स्वागत है आज का इस वीडियो मज़ेदार होने वाला है और वीडियो देखने से पहले जल्दी से लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबा दें आज हम लोग जानेंगे कि मेस म आप इंडस्ट्री लाइन में देखे होंगे कि आपका जो वाई स्टेनर है या ओइल स्टेनर है यह सब मेस के उपर है जनरली हम लोग जैसे बात करते हैं 8 मेस 12 मेस 200 मेस तो यह 200 मेस और 12 मेस क्या है जैसे कि यह नंबर अफ ओपनिंग होती है एक पर्टिकुलर स्क्रीन में यह नंबर अफ ओपनिंग होती है जैसे 200 मेस है तो 200 ओपनिंग होती है नंबर अफ ओपनिंग जैसे 500 मेस है तो 500 मेस नंबर अफ ओपनिंग होती है जी हां यह ओपनिंग होती है 1 इंची इंटू 1 इंची लाइनर स्क्रीन में जो नंबर अफ ओपनिंग होती है तो उसको मेस बोला जाता है जैसे 4 मेस है तो 4 ओपनिंग है वो आपका 1 इंची इंटो 1 इंची स्क्रीन में ही 4 ओपनिंग होती है जैसे 20 मेस का है कोई आपका स्टेनर है या कुछ है तो 20 मेस का है तो 1 इंची इंटो 1 इंची स्क्रीन में ही आपका 20 ओपनिंग होती है जैसे कि आप बोलेंगे के 500 मेस है तो 500 ओपनिंग होती है और यह जो है यह मेजर में जितना ओपनिंग बढ़ेगा जितना मेस बढ़ेगा उसका जो mm डाइमेंशन है वो ओपनिंग का वो कम ह होता जाता है तो आईए आज हम मेश के बारे में जानते हैं मेश के साइज के बारे में 4 मेश in mm 4.760 5 मेश in mm 4.00 6 मेश in mm 3.360 7 मेश in mm 2.830 8 मेश in mm 2.380 10 मेश in mm 2.00 12 मेश in mm 1.680 14 मेश in mm 1.410 12 मेश in mm 0.841 26 मेश in mm 0.707 50 मेश in mm 0.297 80 मेश in mm 0.177 100 मेश in mm 0.149 200 मेश in mm 0.074 400 मेश in mm 0.03 जीरो थे रहिए मेरे साथ और आज का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद झाल झाल झाल